saradaknitting channel में आप सभी का स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आइए ये आप देख रहे हैं कितना सुंदर ये बॉर्डर के लिए डिज़ाइन है। तो ये तो हम सबसे पहले तो बॉर्डर के लिए हम बता रहे हैं आपको कि आप अपने बॉर्डर में, स्वेटर के बॉर्डर में इस तरह का डिज़ाइन डाल सकते हैं। ये फ्रंट साइड है इसकी और ये इसकी बैक साइड है। दोनों साइड बहुत अच्छा दिख रहा है। टोपी में अगर आप कैप में डालना चाहें तो नीचे दो सीधे दो उल्टे का नॉर्मल Simple वाला बॉर्डर बुनिए और ऊपर इसको टोपी के डिज़ाइन में आप डाल सकते हैं। हमारे बहुत सारे टोपियों के वीडियो हैं कि आप Simple टोपी कैसे बंद करें, तो आप वो कर सकते हैं। और टोपी के जो फंदों की बात है, नॉर्मल ऊन में सौ के आसपास फंदे डाले जाते हैं। फिर उसके बाद निर्भर करता है कि आपकी बुनाई कैसी है। अगर सिकुड़ने वाली है तो आप दो चार फंदे ज़्यादा डाल सकते हैं, ढीली होने वाली है तो कम डाल सकते हैं, ऊन मोटी है तो कुछ फंदे कम डाल सकते हैं। तो सौ से एक सौ दस के बीच में हम फंदे डालें तो एक फ्री साइज़ की कैप अच्छी बन जाती है। तो इस तरह से ये वाला डिज़ाइन है। आइए देखते हैं ये कैसे पड़ा है। मल्टीपल ऑफ थ्री प्लस वन, तीन के गुणा से जमा एक फंदे की ज़रूरत है। और मैं आपको एक और रंग में दिखाती हूँ कि इसमें ये कैसा लग रहा है। ये नॉर्मल ऊन है, ये Simple नॉर्मल ऊन में मैंने डाला है और जो मैं पहले दिखा रही थी वो थोड़ी सी मोटी ऊन है। बहुत सुंदर अच्छा दिख रहा है, बॉर्डर के लिए बढ़िया डिज़ाइन है। तो अभी हम मोटी ऊन में ही देखेंगे। जब हम फंदे डालते हैं तो हम उल्टी तरफ होते हैं, तो ये इसकी जो फर्स्ट रो है, रो वन, वो उल्टी तरफ से हम दिखाएंगे। टू रो रिपीट पैटर्न है, दो सलाइयों का ये डिज़ाइन है। तो सलाई नंबर एक जो है वो रॉन्ग साइड से, उल्टी तरफ से शुरू होगी। अगर आपको फंदे डालने नहीं आते हैं तो वीडियो लास्ट में देखिएगा, मैं लास्ट में फंदे डालकर भी दिखा दूंगी। वैसे हमारे बहुत सुंदर बहुत अच्छे वीडियोस हैं, फंदे कैसे डालें, उल्टा सीधा कैसे बुनें, और बहुत ही आसान शॉल और मफलर के डिज़ाइनों के भी वीडियोस हैं, उनको आप ज़रूर देखें। तो रो वन पहली सलाई रॉन्ग साइड, उल्टी तरफ हम हैं, तीन के गुणा से जमा एक हमने फंदा लिया है। तो आइए शुरू करते हैं। ये पहला फंदा हमको उल्टा बुनना है। अब इसके बाद में जो दूसरा फंदा है, सेकंड स्टिच है, उसको हमें उल्टा बुनना है।
फिर जो पहला फंदा है, फर्स्ट स्टिच है, इसको हमें उल्टा बुनना है। पहले हमने दूसरे वाले फंदे को बुना, फिर पहले वाले फंदे को बुना, ऊन बाहर की तरफ ले गए, अगले फंदे को सीधा बुना। फिर से एक बार देखते हैं, ऊन अंदर की तरफ लाए, पहले दूसरे वाले फंदे को उल्टा बुना, फिर पहले वाले फंदे को उल्टा बुना, दोनों को उतार दिया, ऊन बाहर की तरफ ले गए, फिर एक फंदा सीधा बुना। बस इसी तरह से ये उल्टी सलाई जो है ये पूरी इसी तरह से बुनी जाएगी। पहले दूसरा फंदा उल्टा, फिर ये मैं अब आपको दिखा देती हूँ थोड़ा जल्दी जल्दी। फिर पहला फंदा उल्टा, दोनों को उतारा, ऊन बाहर ले गए, इसको सीधा बुना। इस तरह से बहुत आसान डिज़ाइन है और काफ़ी सुंदर दिख रहा है। आप अपने बॉर्डर में भी डालेंगे स्वेटर के तब भी बहुत अच्छा लगेगा, और अगर आप टोपी बनाएंगे तब भी बहुत अच्छा लगेगा। ये थोड़ी मोटी ऊन पर मैंने इसलिए दिखाया कि वीडियो में थोड़ा दिखाई दे जाए ठीक से, थोड़ा दिखाना मुश्किल होता है। ये हम आखिरी में पहुंच रहे हैं और ये देखिए लास्ट टाइम दूसरे फंदे को उल्टा बुना, पहले फंदे को उल्टा बुना, ऊन बाहर की तरफ ले गए और इसको हमने सीधा बुन दिया। इस तरह से हमने पहली सलाई अपनी पूरी करी। अब हम आ गए रो टू सेकंड सलाई पर, दो ही सलाई का ये डिज़ाइन है। अब इसमें ये हम पहले फंदे को स्लिप कर रहे हैं। देखिए किनारी अच्छी आई है, खूब अच्छी आई है। बाकी एज स्टिच आप जैसे चाहें अपना हिसाब से थोड़ा कर सकते हैं, कोई परेशानी की बात नहीं होती है। इसको स्लिप करा, ऊन बाहर की तरफ ले गए। अब ये जो दो फंदे हैं इसको सेकंड दूसरे फंदे को पहले सीधा बुनना है, दूसरे फंदे को पीछे से पहले सीधा बुनना है। उसके बाद पहले फंदे को भी पीछे से सीधा बुनना है इस तरह से ये, और फिर इन दोनों को उतार देना है। अगले फंदे को उल्टा बुनना है, एक फंदे को उल्टा बुनना है और जो दो फंदे हैं इनको पीछे से बुनना है। पहले दूसरे वाले फंदे को डाला, सीधा बुना, अभी उतारा नहीं। अब पहले वाले फंदे में दो तरीके से मैं आपको बताती हूँ। देखिए ये ना ऊपर की तरफ से डाली है तो आसानी से पड़ जाती है, बहुत छोटी सी बात है ये, लेकिन ये ना ट्रिक्स होती हैं। अगर आप नीचे की तरफ डालेंगे तो परेशान होते रहेंगे, है ना, तो इसलिए ऊपर की तरफ डालिए, आसानी से पड़ जाएगा। और इस तरह से ये आपने उतार दिया, एक तो ये तरीका हो गया। अगले फंदे को उल्टा बुना, अभी एक और तरीका बताती हूँ मैं, फिर से ऊन बाहर ले गए हैं। पहले दूसरे फंदे को सीधा बुना और देखिए अगर आप बिल्कुल ही नहीं कर पा रहे हैं तो यहाँ से सलाई घुसाइए और इस तरह से पीछे ले जाइए और इसको सीधा बुन लीजिए। इस तरह से ये हमने पीछे से दोनों फंदों को सीधा बुना और उल्टा फंदा हमारा नॉर्मल है। एक बार फिर से देख लेते हैं। सेकंड स्टिच को दूसरे फंदे को सीधा बुना, फिर हमने ये देखिए ऊपर गए, यहाँ डाला, पहले फंदे को सीधा बुना, दोनों को उतार दिया। लास्ट में हम आ गए हैं। एक बार फिर से हम देख लेते हैं कि हमने दूसरे फंदे को सीधा बुना, फिर हमने दूसरे स्टाइल से ये पहले वाले फंदे को सीधा डाल के बुन लिया, दोनों को उतार दिया, आखिरी फंदे को उल्टा बुन दिया। इस तरह से दो सलाइयों को दोहराते हुए हमको जितना भी बॉर्डर, टोपी, जो कुछ भी बुनना है वो हम बुन सकते हैं। आइए अब मैं आपको थोड़ा फंदे डालकर और दिखा देती हूँ। इसके लिए हमको जैसे मल्टीपल ऑफ थ्री प्लस वन, तीन के गुणा से जमा एक फंदे की ज़रूरत है, तो इस तरह से ये हमने नॉर्मल वाले ही फंदे डाले थे। आपको डिज़ाइनर फंदे डालने हैं आप वो भी डाल सकते हैं, और साधारण फंदे डालने हैं तो इस तरह डाल सकते हैं। ये तो साधारण वाले फंदे हो गए। जो डिज़ाइनर फंदे होते हैं तो हम दोहरी ऊन करके भी डाल लेते हैं। पहला फंदा हम इस तरह से उसमें नॉर्मल बनाते हैं और दूसरे फंदे के लिए ऊन को इस तरह लाकर और यहाँ पर लपेटकर और यहाँ से निकालते हैं। इस तरह से ये हमारा डिज़ाइनर फंदा बनता है। जब हम दोहरी ऊन से बनाते हैं तो ये बहुत सुंदर दिखाई देता है। पहला फंदा नॉर्मल और दूसरा फंदा इस तरह से खोलकर पीछे वाली ऊन पर ले जाकर और इस तरह बनाते हैं। तो जो भी आपको फंदे डालने हैं, ये नॉर्मल हुआ और ये खुला वाला, ये बाहर से अंदर ले जाते हैं और बनाते हैं और दूसरे फंदे को अंदर से बाहर लाते हैं और फिर बनाते हैं। इस तरह से ये हमारा डिज़ाइनर फंदे बन जाते हैं। फंदे कैसे डालें इसके और भी वीडियोस हैं, उनको भी आप ज़रूर देखें। आशा है आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक देखते रहिए sarada knitting चैनल के बेहतरीन बुनाई और क्रोशिया के वीडियोस को। आप सभी के प्यार व सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।